ये आकाश वानी है संगीत के अखिल भारतिय करिक्रम में आज प्रस्तुत है श्री अन्वर हुसैन का संतूर वादन जैपुर के जाने माने संगीत कलाकारों के परिवार में जन्मे श्री अन्वर हुसैन ने बहुत छोटी उम्र से ही संगीत सीखना शुरू किया आपके पहले गुरू थे आपके पिता उस जमाने के प्रसिद्ध क्लेरियोनेट वादग और संतूर वादग उस्ताद अब्दुलरह्मान जो मिट्टन खां के नाम से भी जाने जाते थे आगे आपको सुप्रसिद्ध मेंडोलीन वादग उस्ताद सज्जात खां से अमूल्य मार्ग दर्शन प्राप्त हुआ। कुछ समय तक अपने चाचा मुन्शी खान और उस्ताद यासीन खां की तालीम में भी रहे। तचपश्चात उस्ताद आमीर महम्मत खां से आपको संगीत का प्रशिक्षण मिला। श्री अन्वर हुसैन आकाशवाणी और दूरदर्शन के अश्रेणी कलाकार हैं। देश में विभिन शहरों में एकल संतूर वादक तथा संगतकार के रूप में आपने संगीत सभाओं में शिरकत की है। मतुरा के प्रतिष्ठित स्वामी हरिदास संगीत संवेलन तथा आगरा के ताज महोत्सव में आपने प्रस्तुती दी है। श्री अन्वर हुसैन का संतूर वादन श्रोताओं को मंत्र मुग्ध करता है। रागदारी की बारिकियों में निपुणता तथा मुश्किल लैकारी के साथ जोड़कर जटिलतान के चलन को अधिकार पूर्वक दिखाना आपके संतूर वादन की विशेशता है। आप भारती शास्त्रिय संगीत की परंपरा का अनुसरन करते हैं और संगीत को उसके शुद्धतम स्वरूप में प्रस्तुत करने का प्रयास करते हैं। संप्रती आप आकाश्वानी मुंबई में संतूर वादक के पद पर कारियरत हैं। आज की सभा में श्री अन्वर हुसेन अपने संतूर वादन का शुभरंभ कर रहे हैं राग पूरिया कल्यान से। आला, जोड, जाला और उसके बाद तीन ताल में निबध्ध, विलंबित और दृत गत। श्री अन्वर हुसेन क संतूर पर बजाया, राग, पूरिया, कल्यान। walking and Ustaad Yasin Khan. Afterwards, he continued his training from Ustaad Aamir Mohamad Khan. Anwar follows the musical style of the Santur Maestro, the legend, Pandit Shivkumar Sharma, and tries to adopt the form in his performance. Sri Anwar Hussein is an A-great Santur player with All India Radio and Dood Darshan. He has extensively travelled to different parts of India and has presented successful concerts as a soloist as well as an accompanist. He performed at the prestigious Swamiharidas Sangeet Sammelan in Mathura and the Taj Festival in Agra. His presentation makes the audience spellbound. He always maintains a beautiful tonal quality on his instrument. He follows the traditional form of Indian classical music and presents his music in the purest form. His mastery over the intricate nuances of ragadari and complex taan patterns combined with difficult laikari makes his presentation remarkable. Tonight, he is accompanied on tabla by Shri Amit Chaube. Shri Anwar Hussain begins his Santur recital with Rag Puriya Kalyan. Aalab Jod Jhala, thereafter, Vilambit and Dhrudgat is set to teen taal. Let's listen to Rag Puriya Kalyan. Shri Anwar Hussain कर दो कर दो कर दो कर दो करेंगे साथ कर दो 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 झाल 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 झाल